Hello guys, Sui Dhaga sisters में आपका स्वागत है। तो आज मैं आप लोगों को इस्लामिक कैप कट करके सिलना बताऊंगी, क्योंकि मार्केट में आपने देखा होगा ये बहुत ही कॉस्टली हो गई है, तो आप बहुत ही इजीली इसको घर पर भी बना सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
और यही वाले कपड़ा।
सबसे पहले कपड़ा लेंगे और कपड़े को हम डबल रखेंगे और इसमें साढ़े पाँच इंच की लंबाई में निशान लगाएंगे। तो कपड़ा कितना लेना है आपको, ये आप ले सकते हैं एक मीटर से कम। जी हाँ, बहुत ही कम कपड़े में हो जाता है, तो आप कोई बचे हुए कपड़े को भी यूज़ कर सकते हैं। तो फ़िलहाल तो मैं इसमें कोई नया कपड़ा यूज़ नहीं कर रही हूँ, मेरे पास बचा हुआ शर्ट का कपड़ा था तो मैं वही यूज़ कर रही हूँ।
दिखाओ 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 दिखाओ।
तो अभी इसकी लंबाई हम लोग ले लेते हैं ट्वेंटी टू। तो ट्वेंटी टू पर मैं निशान लगा रही हूँ, बाकी इसमें आपको नाप लेनी होगी सर की, तो उस हिसाब से फ़िटिंग लगाई जाती है। और इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने ली है साढ़े पाँच इंच की।
साढ़े तीन कर दो।
अब इसको तो डबल मैंने कट कर लिया है, कपड़ा जुड़ा हुआ ना चाहिए ये भी याद रखिए।
कितना होएगा ये पीछे?
अब ये बुकरम लेंगे हम लोग पेस्टिंग वाला, पेस्टिंग पेपर जो मोटा वाला होता है वो। तो यहाँ पर हमें गैनोस पेपर नहीं लेना है, ये पेस्टिंग पेपर लेना है मोटा वाला। इसको हम लोग चार इंच का कट कर लेंगे और इसके बाद इस तरह से लंबाई में, और जिस तरफ से ये कपड़ा हम लोग का बंद हो रहा है, ये देखिए इस तरफ से, तो इसी तरफ हम लोगों को इसको पेस्ट करना है। तो ये पेस्ट कर लेते हैं। ये भी हमें कपड़े की ही लंबाई में लेना है, यानी कि ट्वेंटी टू।
ये ज़्यादा अच्छी लगती
तो ट्वेंटी टू इंच का ही पेस्टिंग पेपर मैंने कट कर लिया है, चार इंच चौड़ा, इस पे हम लोग पेस्ट कर लेंगे।
ये भी ठीक लग रही है। वैसे ये देखो, ये भी कपड़ा है लेकिन मोटा है। टोपी हम भी सोच रहे थे पहले, हम बना लेते हैं इसमें इसमें भी।
तो इसको इस तरह से रखना है अंदर की तरफ और पेस्ट कर लिया है।
धागा
पेस्ट करने के बाद हम लोग यहीं पे सिलाई लगाएंगे। तो याद रहे ये जो बंद वाला हमारा साइड है उसी तरफ हमें महीन महीन सिलाई लगानी है। आप चाहें तो यहाँ पर कोई डिज़ाइन भी दे सकते हैं, पर ये मैं सिंपल डिज़ाइन दे रही हूँ इस तरह से लाइनिंग वाली। तो इसी तरह से जब तक आपका बुकरम आएगा तब तक आपको पूरी तरह से सिलाई लगानी है। पूरे बुकरम पर इसी तरह से सिलाई लगा देंगे। तो ये यहाँ पर सिलाई लग चुकी है। अब ऊपर की तरफ जहाँ पर ओपन पार्ट था वहाँ पर भी मैं एक सिलाई लगा रही हूँ। तो इसको हम लोग थोड़ा एक्स्ट्रा कपड़ा जो है वो कट कर लेंगे। और ये सिलाई मैंने बंद करने के लिए लगाई हुई थी क्योंकि वो ओपन पार्ट था इसलिए। तो ये एक्स्ट्रा वाला कट करने के बाद देखिए अब हम लोग सर की नाप लेंगे और सर की नाप लेने के बाद इसमें फ़िटिंग लगाएंगे। तो ये वही खुला वाला हिस्सा है और सर की नाप ले लेंगे। जितनी भी फिटिंग आ रही है उस हिसाब से हमें लगानी होती है। तो जहाँ से भी कैप पहनी जाती है उस तरह से हम लोगों को इंची टेप रख के सर की नाप लेनी है और फिटिंग लगा देनी। तो मैंने फिटिंग ये लगा दी है। अब जिस तरफ हमारा ओपन पार्ट था जहाँ पर हमने सिलाई लगाकर थोड़ा कपड़ा छाटा था, वहाँ पर हम लोग इस तरह से आधे आधे इंच का ये लेंगे और आधे आधे इंच की हम लोग इस तरह से प्लेट्स डालेंगे। तो प्लेट्स कोई आपको गिनने की ज़रूरत नहीं है, आप बस जितना भी आपका सर्कल बन रहा है उस तरह से आप इसमें प्लेट्स डालते रहें जब तक पूरे सर्कल में प्लेट्स नहीं पड़ जाती। तो ये लास्ट है, अभी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि यहाँ पर जो है प्लेट्स पड़ जाएंगी, उसके बाद हमें क्या करना है। बहुत ही जल्दी ये बन जाती है गाइस, बहुत ही इजी भी है। आप लोग एक बार इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। आप मार्केट वाली तो बिल्कुल भी नहीं ख़रीदेंगे क्योंकि वो कॉस्टली भी होती है और फिर आपको इतनी दूर जाने की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि जब आपको घर में ही कैप बनाना आ जाएगा तो मुझे नहीं लगता कि आपको कोई ज़रूरत पड़ने वाली है मार्केट से ख़रीदने की, क्योंकि आप घर पर कोई भी कपड़े से बहुत ही आसानी से ईजी तरह से बना सकते हैं। इसके अलावा मैंने काफ़ी चीज़ें बनाई हुई हैं। ये देखिए मैंने प्लेट्स डाल दी है और ये अब हमें जो ये ओपन पार्ट है इसे बंद करना है। तो जितना भी ये सर्कल है मैंने एक कैप की हेल्प से उससे बड़ा सर्कल हमें कट करना है। तो जितना भी ये सर्कल था मैंने इस तरह से एक कैप लिया है और उससे एकदम गोल सा सर्कल हमने यहाँ पर कर लिया है ड्रॉ, और इसे हम कट कर लेंगे और थोड़ा सा बढ़ाकर ही कट करना है। ये देखिए, तो अब ये जो हम लोग लेंगे कैप को हम लोग यहाँ पर उल्टा कर देंगे और ये हम लोगों को उल्टी साइड पर लगाना है, रॉन्ग साइड पर। ये कैप हम लोग ने उल्टी कर दी है इस तरह से और इसको बाहर की तरफ रखेंगे और ये लगा देंगे सिलाई इस तरह से। तो हम लोगों को इसमें सिलाई लगा देनी है। तो सिलाई आपको उसी पर लगानी है जो आपने एक सिलाई लगाई हुई है प्लेट्स डालने पे, उसी पर हम लोग फिर से मशीन चला देंगे और वो जो हमारा जो सर्कल वाला कपड़ा होगा वो हम सिल जाएगा इसी में। फिर उसके बाद जब हम लोग इसको सीधा करेंगे तब एक कपड़ा और लगाना होगा। तो जो हमने सर्कल कट किया था उसी तरह का हमें एक और पेस्टिंग पेपर पर और एक कपड़े पर कट करना होगा। तो सेम सर्कल हम लोग कट कर लेंगे उसी के नाप का। तो मैंने जो एक निविया के ढक्कन से मैंने कट किया था तो फिर से मैं वही कट कर लूँगी। तो अभी उसको तो बराबर से कट करेंगे, पर जो कपड़ा है वो हम लोगों को थोड़ा एक्स्ट्रा में कट करना है और इसको पेस्ट कर लेंगे। पेस्ट करने के बाद कपड़े को नीचे की तरफ करेंगे और पेस्टिंग पेपर पर हम लोग सिलाई लगा देंगे। तो इस बार हम लोगों को सिलाई जो है वो बहुत ही साफ़ सफाई से लगानी है, क्योंकि ये सिलाई हम लोगों को दिखने वाली है। तो इसको हम लोग सफाई से आधे इंच की सिलाई लगाएंगे। अच्छी तरह से कपड़े को करते रहेंगे। थोड़ा सा धीरे धीरे आपकी जो मशीन है वो चलानी होगी आपको। और ये बस होने वाला है। ये देखिए इस तरह से करने के बाद हम लोग इसको पूरा तैयार कर लेंगे। फिर जैसे हमने दूसरा वाला सर्कल ज्वाइन किया था कपड़े को, टोपी को उल्टा रख के, उसी तरह से हम लोग कर लेंगे। तो अभी ये बुकरम को अंदर करेंगे और ये वाले कपड़े को बाहर रखेंगे। और अब हमें इसमें बिल्कुल महीन वाली सिलाई लगानी है, यानी कि जो हमने अभी दूसरी सिलाई लगाई थी उसके अलावा हम लोगों को एक पतली वाली सिलाई लगानी होगी। तो मैं आप लोगों को कंप्लीट करके दिखाना चाहूँगी कि ये किस तरह से लगा रही हूँ। ये देखिए, बिल्कुल ये पतली वाली सिलाई लगाई जा रही है यहाँ पर और बस ये हमारी आखिरी सिलाई है, बिल्कुल फिनिश हो जाएगी। तो मैं आप लोगों को अब फिनिश लुक दिखाती हूँ। ये देखिए, इसको सीधा कर लेंगे और ये रहा इसका फिनिश लुक। बिल्कुल ये असदुद्दीन ओवैसी वाली कैप है जो वो पहनते हैं और इसे हम इस्लामिक कैप भी बोल सकते हैं। आप अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दें, बेल बटन ज़रूर दबाएं। कोई भी चीज़ सीखने के लिए कमेंट करें। नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी।